So hey guys, welcome to my YouTube channel. Guys आज की इस वीडियो में बात करेंगे क्लास टेंथ विज्ञान की 55 सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक। 101% ये जो चीजें हैं बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछा गया है और इसके बिना कोई भी प्रश्न पत्र तैयार ही नहीं होता। आप मात्र इन 55 टॉपिक को पढ़ लो, 101% आपका बोर्ड एग्जाम में 70 में 70 नंबर बिल्कुल पक्का हो जाएगा, क्योंकि इस ये जो क्वेश्चन ये काफी इंपॉर्टेंट है और आपके बोर्ड एग्जाम में ये बार बार पूछे गए। ठीक है, यानी कि अगर इन प्रश्न को आप तैयार करते हो तो 101% आपके बोर्ड एग्जाम साइंस के सब्जेक्ट में आपका नंबर आएगा 70 में 70 नंबर बिल्कुल पक्का हो जाएगा। ठीक है, इसके लिए 70 में 70 नंबर साइंस में पाने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, केवल वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लेना है। ठीक है, अगर वीडियो को शुरू से अंत तक देख लेते हो तो 100% ये जो क्वेश्चन है आपके बोर्ड परीक्षा में आएंगे। ठीक है, 100% ये क्वेश्चन आपके बोर्ड परीक्षा में पूछा जाएगा, तो आपको इन क्वेश्चन को अभी से तैयार कर लेना है। ठीक है, देखो क्योंकि ये जो क्वेश्चन मैं लिया हूँ ये, ये आपका हर साल आता है, 12 में, 10 में, 15 में, 17 में, 19 में, 20 में, 22 में आया हुआ क्वेश्चन है। तो इसमें से देखो बोर्ड परीक्षा में 101% गारंटी पक्का आएगा। तो अगर आप भी बोर्ड परीक्षा में 70 में 70 नंबर पाना चाहते हो तो ये पूरे क्वेश्चन को आज ही आप तैयार कर लो। ठीक है, तो जो पहला क्वेश्चन है वो है आपका विस्थापन एवं द्विविस्थापन अभिक्रियाओं में अंतर बताइए, उदाहरण के साथ तथा इस अभिक्रिया की समीकरण भी लिखिए। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपका दे रखा है इसमें कि जब लोहे की कील को कॉपर सल्फेट की विलयन में डुबोया जाता है तो विलयन का रंग क्यों बदल जाता है। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट है कि रेडॉक्स अभिक्रिया को एक उदाहरण द्वारा समझाइए। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये question very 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 important है क्योंकि बोर्ड एग्जाम में हर बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके साथ ही साथ नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि किसी पदार्थ एक्स के विलयन का उपयोग सफेद करने के लिए होता है, पदार्थ एक्स का नाम तथा सूत्र लिखिए। उपरोक्त पहले में लिखे पदार्थ एक्स की जल के साथ अभिक्रिया को भी लिखे। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछा गया है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो पांचवा है कि अपचयन तथा अपचयन, उपचयन तथा अपचयन, संकलन, ऑक्सीकरण को उदाहरण सहित समझाइए। ठीक है, ये भी very very most important question है और आपके बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है ऊष्माक्षेपी एवं ऊष्माशोषी अभिक्रिया का अर्थ और उदाहरण दीजिए। ठीक है, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बोर्ड एग्जाम में हर बार पूछा जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कि संतुलित रासायनिक समीकरण क्या है, रासायनिक समीकरण को संतुलित करना क्यों आवश्यक है। ठीक है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछा गया। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है आठवां आठवां क्वेश्चन है, पीएच की परिभाषा दीजिए, इसका हाइड्रोजन आयन सांद्रण से क्या संबंध है, स्पष्ट कीजिए। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है खाने का सोडा, बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम अणुसूत्र लिखिए, इसके बनाने की विधि का केवल रासायनिक समीकरण लिखिए, इसको भी आपको तैयार कर लेना है। इसके बाद दसवां नंबर क्वेश्चन है, अम्ल तथा क्षार की आधुनिक अवधारणा को स्पष्ट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह नंबर है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाने की विधि तथा एक उपयोग लिखिए। ठीक है, इसके बाद बारहवां क्वेश्चन है कि जल का आयनिक गुणनफल क्या है, स्पष्ट करें, क्या होता है जब कैसे प्राप्त करोगे, अभिक्रिया को पूर्ण कीजिए। ये भी आपको पूछा जाता है बोर्ड एग्जाम में। ठीक है, जल का आयनिक गुणनफल क्या है, स्पष्ट करें, क्या होता है जब कैसे प्राप्त करोगे, अभिक्रिया को पूर्ण कीजिए। इन टाइप के क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में देते हैं। देखो इसके लिए भर्जन एवं निस्तापन को उदाहरण द्वारा समझाइए, इसको भी आपको तैयार कर लेना है। इसके साथ ही साथ इसमें अयस्कों का सांद्रण क्यों आवश्यक है समझाइए, इसको भी तैयार कर लेना है। इसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि विद्युत रासायनिक श्रेणी के कोई दो उपयोग लिखिए, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बोर्ड एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कॉपर सीयू की छड़ को सिल्वर नाइट्रेट AgNO3 के विलयन में डालने पर कुछ समय बाद विलयन का रंग नीला हो जाता है, विद्युत रासायनिक श्रेणी के आधार पर इसे समझाइए। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बोर्ड एग्जाम में 101% ये पूछेगा। इसके बाद सत्रहवां क्वेश्चन है कि अयस्क व खनिज में अंतर को स्पष्ट कीजिए, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साबुनीकरण पर संक्षिप्त में टिप्पणी दीजिए। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है, आपको इसको भी तैयार कर लेना है। एंड जो नेक्स्ट क्वेश्चन 19 नंबर है वो है आपकी सजाती श्रेणी की परिभाषा दीजिए, इसे एक उदाहरण देकर स्पष्ट कीजिए। ठीक है, इसके बाद बीसवां क्वेश्चन है कि हाइड्रोजनीकरण क्या है, मिसेल साबुन की सफाई आपको इसके बारे में बताना है। ठीक है, 21 नंबर का क्वेश्चन है कि संतृप्त तथा असंतृप्त हाइड्रोकार्बन से आप क्या समझते हैं, उदाहरण देकर स्पष्ट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 22 नंबर दे रखा है कि मेंडलीफ का मूल आवर्त नियम क्या है तथा आधुनिक आवर्त नियम क्या है। मेंडलीफ का मूल आवर्त नियम तथा आधुनिक आवर्त नियम क्या है, इन दोनों को आपको बताना है। इसके बाद जो नेक्स्ट और 23 नंबर वाला क्वेश्चन है वो है IUPAC नामकरण भी को भी आपको तैयार कर लेना, ठीक, क्योंकि ये भी आप इससे इस चैप्टर से भी आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। इसके बाद चौबीसवां है कि पोषण किसे कहते हैं तथा इसके प्रकार को उदाहरण देकर आप समझाइए। 25 नंबर क्वेश्चन है कि प्रकाश संश्लेषण किसे कहते हैं, क्रियाविधि व रासायनिक समीकरण को भी लिखिए। इन सब क्वेश्चन का डिटेल्स आपको हमारे इस चैनल Arihant Lecturer पे मिल जाएगा। नेक्स्ट है 26 की अग्नाशय का संरचना तथा कार्य विधि को बताइए।
इसके बाद सत्ताईसवां है कि रंध्र यानी कि पर्णरंध्र स्टोमेटा क्रियाविधि का चित्र बनाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य के दांतों की विशेषताएं बताइए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है मनुष्य का पाचन तंत्र का सचित्र वर्णन कीजिए। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बोर्ड एग्जाम में हर बार पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्वसन, ऑक्सी अनाक्सी श्वसन, श्वासोच्छ्वास में अंतर और रासायनिक अभिक्रिया का समीकरण और इसका चित्र भी आपको तैयार कर लेना है। इसके साथ ही साथ तीसरा टॉपिक आपको ये भी तैयार कर लेना है कि रुधिर तथा लसिका में अंतर, धमनी तथा सीरा में अंतर, इन सब चीजों को आप जरूर तैयार कर लो। ये जो क्वेश्चन है हंड्रेड वन परसेंट आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। और ये जो होते हैं काफ़ी बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये चीज़ जो है रुधिर तथा लसिका में, धमनी तथा सीरा में अंतर एक सौ एक परसेंट पूरी गारंटी है कि आपकी ये बोर्ड एग्जाम में आएगा ही, या, यानी कि आपके पेपर में ये चीज़ें छप चुकी हैं, ठीक है। तो आपको इसको क्या कर लेना है, तैयार कर कर ही बोर्ड एग्जाम पेपर देने जाना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है मनुष्य की हृदय की आंतरिक संरचना का चित्र व कार्यविधि का वर्णन कीजिए। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये बोर्ड एग्जाम में हर बार देता है चार से पाँच नंबर छः नंबर में। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है वाष्पोत्सर्जन किसे कहते हैं, उदाहरण देकर समझाइए। ये भी आ जाता है या तो ये आ जाएगा वाष्पोत्सर्जन किसे कहते हैं, ये एक से दो नंबर में आपके बोर्ड एग्जाम में पूछता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्सर्जन वृक्क नलिका का नामांकित नेफ्रॉन का चित्र बनाइए, ठीक है। तीन से चार चित्र मैं बोर्ड की एग्जाम आने तक आपको बता देता हूँ। इन पांच चित्र को आप तैयार कर लो, हंड्रेड वन परसेंट वो पांचों चित्र आपको उससे पूछा जाएगा। आपको इसमें से कोई दो से तीन चित्र बनाने होते हैं, ठीक है। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान देना है कि ये चित्र पांच ठो मैं जो बताऊंगा उसे तैयार कर कर ही जाना है। हंड्रेड वन परसेंट हर साल ये चित्र पूछा ही जाता है। चौंतीसवां क्वेश्चन है कि परिवार नियोजन एवं निषेचन के प्रकार को बताइए, यानी कि परिवार नियोजन की पूरी विधि आपको पढ़ लेना, स्थायी विधि अस्थायी विधि, ठीक है। परिवार नियोजन किसे कहते हैं। इसके बाद निषेचन के प्रकार बताइए कि निषेचन कितने प्रकार के होते हैं। इसके बाद नर तथा मादा जनन अंग का भी आपको चित्र बना लेना, ठीक है। नर और मादा दोनों का जनन अंग के जो चित्र है उसकी रिहर्सल आपको अच्छी तरीके से कर लेना है, क्योंकि हर बार ये नर और मादा का जनन अंग का चित्र आता है बनाने के लिए। इसके बाद यहाँ पे इन दोनों के बारे में भी पढ़ लीजिएगा डिटेल्स में, इससे भी आता है। फिर नेक्स्ट छत्तीस नंबर क्वेश्चन की आनुवंशिकता तथा मेंडल के नियम व चित्र उत्परिवर्तन उत्परिवर्तनवाद व डार्विनवाद को तैयार कर लेना है। यह आनुवंशिकता तथा मेंडल के नियम व चित्र तैयार करना है। इसके साथ ही साथ उत्परिवर्तनवाद तैयार करना और डार्विनवाद तैयार करना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपकी जो क्वेश्चन शुरू होती है, अब ये पहले तो आपकी किस चीज़ की क्वेश्चन थी, केमिस्ट्री की, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ से आपकी फिजिक्स शुरू हो जाती है।
तो फिजिक्स में आपसे जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सभी यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट मोस्ट जो क्वेश्चन है वो है प्रकाश से रिलेटेड चैप्टर से ही प्रकाश का परावर्तन ये भी तैयार करना, अपवर्तन परिभाषा प्लस नियम को तैयार कर लेना है। ये चीजें आपके बोर्ड एग्जाम में हर बार पूछी जाती है, ठीक है, हंड्रेड वन परसेंट ये हर बार पूछी जाती है और ये question very very I M P है, यानी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अड़तीस नंबर क्वेश्चन बोलता है आपसे कि अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण तथा लेंसों से प्रतिबिंब का बनना प्लस इसके साथ ही साथ इसका न्यूमेरिकल, ठीक है, यानी कि जैसे देता नहीं कि आप इसके यहाँ पे बिंब रखा गया है, वस्तु की दूरी फोकस पे रखी गई है, तो बनने वाला प्रतिबिंब कहाँ पे बनेगा, उसकी इमेज कहाँ पे बनेगा, इस तरह के क्वेश्चन आपको पूरा का पूरा तैयार कर लेना है। अवतल दर्पण से भी, उत्तल दर्पण से और लेंसों से प्रतिबिंब का, का बनना प्लस इसी जो सूत्र होता है इसी पर आपको न्यूमेरिकल भी तैयार कर लेना, क्योंकि इसी सूत्र पर न्यूमेरिकल हर बार पूछा ही जाता है, ठीक है। इसके बाद थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि निकट दृष्टि दोष दूर कर, दूर दृष्टि दोष दोनों को आपको तैयार करना है, ठीक है, निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष दोनों को तैयार कर लेना है। इसके साथ ही साथ मानव नेत्र का सचित्र वर्णन भी आपको तैयार कर लेना है। इसके साथ ही साथ आपको तैयार करना है यहाँ पे ये सूत्र तैयार करना है, ठीक है, मानव नेत्र का सचित्र वर्णन, विशिष्ट प्रतिरोध सूत्र मात्रक प्लस इस पे न्यूमेरिकल आपको तैयार कर लेना है, क्योंकि विशिष्ट प्रतिरोध से आपको हर बार न्यूमेरिकल पूछा ही पूछा जाता है, ठीक है। तो इसका सूत्र भी तैयार करो आप और इसके साथ ही साथ सूत्र पे न्यूमेरिकल, ओम का नियम, सूत्र व मात्रक तैयार कर लो। फिर है श्रेणी व समांतर क्रम संयोजन को आप अच्छी तरीके से पढ़ लो। फिर प्लेइंग के दाएँ तथा बाएँ हाथ के नियम को अच्छी तरह से आप पढ़ लो, प्लस इसका चित्र भी बनाने का रिहर्सल करो, जिससे ये चित्र आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बायोसेवर्ट का नियम सूत्र प्लस न्यूमेरिकल के साथ अच्छी तरीके से तैयार करो। सूत्र तो पूछेगा ही पूछेगा, बायोसेवर्ट का नियम तो पूछेगा ही पूछेगा, इसके साथ ही साथ इस पर न्यूमेरिकल भी पूछता है। छियालीस नंबर क्वेश्चन है कि विद्युत मोटर का नामांकित चित्र बनाइए तथा इसकी कार्यविधि समझाइए, इसका उपयोग किस प्रकार की ऊर्जा के रूपांतरण में होता है। ये very very most important question, आप इसे तैयार कर लो। छह मार्क्स आपका बोर्ड एग्जाम में यही अभी ये पक्का कर देगा, ठीक है। ये हर बार पूछा जाता है, अगर ये आप नहीं सॉल्व करते हो तो इसके जगह पे न्यूमेरिकल सॉल्व करना पड़ता है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो दे रखा है कि चुंबकीय बल रेखाओं से क्या तात्पर्य, इनके प्रमुख गुणों का उल्लेख कीजिए। ये मोस्ट important question, आप इसको जरूर तैयार कर लो। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है आपका यहाँ पे दे रखा कि प्रत्यावर्ती धारा जनित का स्वच्छ नामांकित चित्र खींचकर सिद्धांत रचना एवं उसकी कार्यविधि का वर्णन कीजिए, प्लस इस पे आपको न्यूमेरिकल को भी तैयार करना। ये जो क्वेश्चन है ये वेरी important question है और आपके बोर्ड एग्जाम में हर बार ये पूछा गया है, ठीक है। तो इसको तो आपको तैयार कर लेना है। इसके साथ ही साथ चुंबकीय उनचास नंबर क्वेश्चन, चुंबकीय बल की दिशा ज्ञात करने के नियम का उल्लेख कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इसका उल्लेख करना है। इसके साथ ही साथ यहाँ पे ऊर्जा का उत्तम स्रोत किसे कहते हैं, इसको आप तैयार कर लेना है, सौर ऊर्जा को कहते हैं, ठीक है। ऊर्जा के प्रारंभिक स्रोत पर टिप्पणी लिखिए। और इसके साथ ही साथ बावन नंबर क्वेश्चन की खाद्य श्रृंखला से आप क्या समझते हैं स्पष्ट कीजिए। इसके पचपन नंबर क्वेश्चन है वन संरक्षण क्यों आवश्यक है। फिर इसके बाद चौवन नंबर क्वेश्चन की प्राकृतिक संसाधनों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। और पचपन नंबर क्वेश्चन में आपको डेली, आप डेली उठते हो, ठीक है, क्योंकि आपके बोर्ड एग्जाम में इस बार बीस नंबर का बहुविकल्पी प्रश्न नंबर पूछे जा रहे हैं, तो आपको क्या करना है, डेली बीस ठो बहुविकल्पी तैयार करना, ठीक है, क्योंकि इस बार का जो पेपर पैटर्न है वो बहुविकल्पी टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आपको डेली बीस ठो बहुविकल्पी को क्या करना है, याद करके तैयार करना है। भोर में उठो, आप इसको बीस ठो तैयार करो। डेली आप टारगेट बीस का बनाओगे तो बीचे समय में बहुत ज़्यादा बहुविकल्पी याद हो जाएंगे। तो गाइस आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो आप वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। मिलूंगा एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।